स्प्री नाच्जी गुरुजी को अलग आदेश, मा भगवती को अलग आदेश, रांची वाले पहरःवबाबा को अलग आदेश, आप सभी को अदेश, जैसे मैंने आप लोगों को कहा था, यक्षनी साधना में जितनी तर्यक की यक्षनियां होती है, सब का साधना मैं एक एक करके आपको बताऊंगा, तो पिछले बार मैंने एक यक्षनी की साधना आप लोगों को बताई वो आकर्शन की थी अब ये दूसरी यक्षनी है जिसकी साधना मैं आपको बताऊंगा Vibhrama यक्षनी का नाम है Vibhrama अगर आप शंसकृत सब्द है अगर आप इसको इंग्लिस में समझें तो बड़ा Erotic Scientist का मतलब आता है, कि जिसमें एक Sex Appeal हो। उसको Vibrahma कहते हैं। तो बहुत तरह के आकर्षन मंत्र का प्रयोग करते हैं, बहुत तरह के मोहिनी का प्रयोग करते हैं, जग को पूरय विश्व को आकर्षत करने के लिए कुछ मंत्र करते हैं। तो विब्रहमा एक मात्रा इसा मंत्र है कि अगर आप इसको कर लो तो कम से कम जो अपोजिट सेक्स है वो आपसे हमेशा आकर्शित रहता है देखें किसी ने मुझ से पूछा कि आप ऐसे तंत्रिक साथनाय दे रहे हैं तो कुछ लोग इसका गलत उप्योग भी कर सकते हैं ने 40, 55, 56 और है आतन ही कोकुप कर लें न चजना का पीस करने का करें आपको अगर लग जाये को आज है sugar. आज तो रूद्रनाज जी क हम लिए औnh 872 अ чем 170 वह विए mm Okeван seated गॉक जाओा तो इनके साथ बहुत सारे दूद भूद भी आते हैं, कोई भी साधना इतना सिंपल नहीं होता है, यक्षणी जो है, यक्षणी बड़ी मूडियल होती है, देखो, मैंने अपने जीवन में पहली यक्षणी को तब देखा जब मैं जानता भी नहीं था कि यक्षणी क्या होती परमपूजे गुरुदेव ने मुझे बताए कि पिछले जनम का था तुम फिर से साथ लो उसके बाद हुने पूरा व्यक्षणी का क्या क्या होगा जब आएगी नहीं आएगी कैसे रखना होगा क्या करना होगा मैंने सास्टांग डंदवट कर लिया गुरुजी को मैंने मेरी यक्षणी है इसको आप रख लो फिल गुरुजी का अशिरवाद हुआ उन्होंने किसी चीज में उसको बिठा के मुझे दे दिया तो जब यक्षणी को मैंने पहली बार देखा था तो मेरे घर का स्ट्रक्चर में बैठके किताब पढ़ रहा था और मेरे घर का पूर पर चर प्रित्वी पर नहीं देखा है तो लेकिन मुझे छोड़ करके उस समय किसी को कुछ नहीं दिख रहा था ऐसा लग रहा था कि समय स्थिर हो गया है और उसके जाने के बाद फिर सब कुछ नॉर्मल हो गया तो यह उती यक्षणी पिछले जनम में शायद किसी तंत्र प्रविष निसेद रहेगा ठीक है वो खुद इतना डिमांडिंग होती है कि आपको इधर उधर दिमाग नहीं लगाने देगी चलिए तब आते हैं से यक्षणी के साथना में यह यक्षणी आपको वो आकर्शन देगे जिससे कि आप और दूसरे इस्त्रियों को के लिए केंद्र बने लेकिन साथ में यही यक्षणी आपको अपने अकर्शन से बाहर नहीं निकलने देगे आपका हर तरीके से उस फील्ड में बढ़ोगे लेकिन मैंने जैसा बताया कि हर एक तांत्र क्रिया का अपने दूस प्रभाव होता है तो वो इसमें भी रहेगा मंत्र मैं मैं जैका अब आपको स्क्रीन पर दे रहा हूं थीक है? इस मंत्र को याद करें पहले-जनररि क्या करते हैं कि मंत्र करें बैठे उसके अथ़दों सेज़ऻ स्क्रेया है जब करते करते आप याद कर ले आदàng लें लेकिन इस मंत्र को अश्येयान करना इस मंत्र को याद करके ही बैठना है, अगर आप बीच में मंत्र के जाब करते करते आपने गलत कर दिया, दुर्गाश अप्षति वाला हिसाब है कि अगर आपने गलत पढ़ा तो फिर से पूरा शुरू करें, तो इसलिए इस खास करके इस यक्षिनी के साधना में बड़ा सत सिरुष ग्षिनी के साधना करने बैठें, इसका मंत्र आपको कंठस्त हो, ठीक है, एकदम आप अभी जब श्क्रीन पे छे बस्ता देखेंगे, तो आपको ये मंत्र दिखाई देगा आपके स्क्रीन पर और ये देखे, ये है मंत्र याद कर लेना है क्रिया शुरू होने के पहले, क्रिया कर न दिन कॉन से रहाए나 के बहुत अच्छु, शनिवार रहे उत अच्छा sya न दिन ही होता है, कोई बहुत विशय प्रेजत का मतलब होता है, इसी अगर आप असमशान में ही क्रिया करने वाले हैं तब भी आपको मिट्टी वहां की चाहिए मिट्टी का मतलब मैंने शाहिद गलत बोलती है राख चाहिए होगा जब आप यह साधना करेंगे तो आपको एक चीज ध्यान में रखनी है कि आपके आपको कोई भी ना हो नाconomy जाना आपको कोई बचाने वाला नापको कोई पहचानने वाला यह बिल्कुल इह करने वाला साधना शांत जगा खोज लें वहां पर टुवर्डस नौर्थ मतलब जिस तरफ कैलास्थ परवत है सुरियास्थ के बाद जनरली कोई भी पुजा के लाश परवत की तरफ होता है तो नौर्थ की तरफ मुक करके बैठ जाए बिना आसन की जो जमीन है उस जमीन पर ये पूरा मंत्र असमशान की राख से लिख ले एक घी का दिया जलाए और आपको कपूर निरंतर जलाते रहना है कपूर जो है वो रुकना नहीं चाहिए जलना तीक है आपको जो उक्त मंत्र दिया गया है उस मंत्र का बीस हजार जाप करना है मांत्र आपने बीस हजार जाप कर लिया आपको प्रत्यक्षिक करन होगा भगवती का यक्षनी का और उसके बाद आपके बुलाने पर दिए जो मंत्रे आपको दिया इसी मंत्र से यह आएँगी भी तो जब भी आप इंको बुलाएंगे यह आएँगी और आपको जो भी मन का भाव होगा वो यह सुनेंगी लेकिन मैं फिर आपको एक बात बता रहा हूँ कि इनको रखना बहुती कठिन है क्योंकि ये पत्नी स्वरूप में ही रहती है तो दूसरा यक्षिनी साधना पूरा हुआ तीसरे में मैं धन यक्षिनी की साधना बताऊंगा अभी अगले वीडियो में आज किसी गुरू भाई ने मुझे बोला है कि दूर्गा शब्षति और नवारन मंत्र के बारे में बताएं तो मैं कुछ वीडियो जबी देख रहा था नवारन मंत्र का और दूर्गा शब्षति का तो काफी ग्यानी लोग हो गए हैं तो मैं कुछ चोटी चोटी बाते कुछ स्त्रोत्र कैसे पढ़ते हैं क्या शब्दा वली होगी स्त्रोत्रों की क्या क्रम होगा जब हम दूर्गा शब्षति पढ़ेंगे क्योंकि देखो अब मैंने टार्गेट किया है अपने गुरू भाई के कहने पे कि मैं आने वाले नवरात्र मतलब अभी जो नवरात्र आता है गुप्ट के बाद वाला जो एप्रिल में के असपास पड़ेगा मार्च एप्रिल में उससे पहले आप लोगों को दुर्गा शब्चति का पूरा विशह समझा दूँगा अगर आप दुर्गा शब्चति ना कर आप हैंड्रूप फर पारनॉर्मल इंवर्जिगेटर वो आप खरीत पर पढ़ें अमाजोन पर बिलता है तो जिता भी ओनलाइन पोर्टल से सब्जिवा में जाएगा आपको मुझ से बात करना चाहते हैं तो आस्क्मी फॉर एप है गूगल प्ले स्टोर पे आपल पे भी वीडियोस को देखें अभी के लिए आप सबी को अलागा लेज